हेलो फ्रेंड्स, नायक इंजीनियर्स में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हमारे पास एक एलिवेशन प्लान है। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी प्लॉट की साइज़ के बारे में बता देता हूँ कि इसका जो प्लॉट है वो है बीस बाय तिरपन फीट का है। बीस बाय तिरपन फीट में हमने एक ग्राउंड फ्लोर बनाया है और एक फर्स्ट फ्लोर बनाया है, जैसा कि आप एलिवेशन प्लान में भी देख सकते हैं। तो इसकी जो ग्राउंड फ्लोर प्लान और फर्स्ट फ्लोर प्लान की ड्राइंग हमने किस हिसाब से इसकी प्लानिंग की है, इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए इस वीडियो को एंड तक, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर दे, ताकि जब भी कोई हमारा नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने एलिवेशन देखा है, उस एलिवेशन के अब मैं आपको ग्राउंड फ्लोर प्लान और फर्स्ट फ्लोर प्लान के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके डायमेंशन, प्लॉट के डायमेंशन के बारे में। तो हमारा जो प्लॉट का साइज है वो बीस फीट चौड़ा है और तिरपन फीट लंबा है। और जो हमारा ये प्लान है वो East Facing plan है। तो अब जैसे ही हम एंट्री करेंगे, यहाँ पर हमारा एक गेट है जो कि मैंने शो नहीं किया है। यहाँ पर हमारा राइट साइड में गेट रहेगा। गेट के बाद हम सीधा पोर्च में एंट्री करेंगे और जो हमारी पोर्च की डायमेंशन है वो नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है, पंद्रह फीट पाँच इंच लंबाई में है। इस पोर्च में हम एक टू व्हीलर और एक फोर व्हीलर को खड़ा कर सकते हैं। पोर्च के लेफ़्ट साइड में यहाँ पर हमारा स्टेयर केस है जो कि यू टर्न लेके हमारा सीधा बालकनी में एंट्री करेगा और जो कि क्लॉकवाइज है। पोर्च से हम सीधा एंट्री करते हैं मेन डोर के थ्रू हॉल में एंट्री करते हैं। हॉल की डायमेंशन की बात करें तो हम हॉल हमारा नौ फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है और पंद्रह फीट एक इंच लंबाई में है। हॉल में हमने एक विंडो दिया है जो कि पोर्च के साइड में दिया हुआ है। हॉल के लेफ़्ट साइड में हमारा एक डोर है जिसमें हमारा किचन, स्टोर और डाइनिंग टेबल लगी हुई है। चूँकि ये पंद्रह फीट लंबा है इसलिए हमने यहाँ पर एक छोटी सी वॉल को क्रिएट करके हमने यहाँ पर किचन बनाया है। किचन की अगर डायमेंशन की बात करें, नौ फीट एक इंच चौड़ाई है और किचन की लंबाई है आठ फीट आठ इंच। और उसी के हमने आगे छः फीट में हमने स्टोर दिया है और उसी के साइड में हमने एक डाइनिंग टेबल भी शो करी है। चूँकि यहाँ पे काफ़ी लंबी जगह है, पंद्रह फीट लंबाई में है, तो हमारा डाइनिंग टेबल भी आराम से लग सकता है। अब हम हॉल के साइड में देखते हैं। हॉल के जस्ट सामने लेफ़्ट साइड में यहाँ पर हमारा बाथ है, डब्ल्यूसी है, डक्ट है और एक हमने छोटा सा बेसन दिया है जो कि तीन फीट में है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बात की। तो बात की डायमेंशन की बात करें तो यह पाँच फीट नौ इंच चौड़ाई में है और चार फीट लंबाई में है। बात में हमने एक वेंटिलेशन दिया है जो कि डक्ट में है और डक्ट की साइज़ की बात करें तो ये दो फीट चौड़ाई में है और तीन फीट लंबाई में है।
उसी की साइड में हमारा डब्ल्यूसी है। डब्ल्यूसी की डायमेंशन की बात करें तो ये हमारा तीन फीट पाँच इंच चौड़ाई में है, जबकि तीन फीट लंबाई में है। इसमें भी हमने एक वेंटिलेशन दिया है डक्ट की ओर, और उसी की साइड में हमारा यहाँ पर बात के साइड में एक हमने बेसन दिया है जो कि तीन फीट की चौड़ाई में है। अब दोस्तों हॉल के हम और आगे बढ़ते हैं तो उसके पास हमें एक वॉश एरिया मिलेगा। वॉश के डायमेंशन की बात करें तो पाँच फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है और चार फीट लंबाई में है। उसी के आगे हमारा एक ड्रेसिंग रूम है जो कि पाँच फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है और चार फीट छः इंच लंबाई में है। ड्रेसिंग रूम से हम आगे बढ़ते तो यहाँ पर हमारा एक बेडरूम रहता है जो कि नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है, ग्यारह फीट चार इंच लंबाई में है। और इस बेडरूम में हमने एक विंडो दी है जो कि लेफ़्ट साइड की ओर है और यूटिलिटी एरिया की ओर है। उसकी साइड में हम लेफ़्ट साइड में बात करें तो यहाँ पर हमारा एक मास्टर बेडरूम आता है। मास्टर बेडरूम की हम साइज़ की बात करें तो ये हमारा नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है और तेरह फीट लंबाई में है। चूँकि ये हमारा मास्टर बेडरूम है तो इसमें हमारा अटैच टॉयलेट है। अटैच टॉयलेट की हम डायमेंशन की बात करें तो ये नौ फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है, चार फीट लंबाई में है। इसी मास्टर बेडरूम में हमारा पीछे की साइड एक यूटिलिटी एरिया आता है, जहाँ पर हमने एक विंडो लगाया है इस मास्टर बेडरूम में। अब यूटिलिटी एरिया हमने इसलिए दिया है क्योंकि जो हमारा पीछे का जो प्लॉट है वो किसी और का है और उसके लेफ़्ट साइड में भी प्लॉट किसी और का है, तो हमें हवा आने के लिए यहाँ पर एक यूटिलिटी एरिया छोड़ना पड़ा है जो कि हमारे दोनों बेडरूम में हवा जाने के लिए सफिशिएंट है। तो दोस्तों ये हमारी बात हुई है ग्राउंड फ्लोर प्लान की। अब हम बात कर लेते हैं फर्स्ट फ्लोर प्लान के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट फ्लोर प्लान है। अब जैसे ही हमने यहाँ पर स्टेयरकेस के थ्रू बालकनी में हम सीधा एंट्री करते हैं और यहाँ पर बालकनी की जो साइज़ है वो है नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है और बारह फीट दो इंच लंबाई में है। तो यहाँ पर हमने दो फ्लैट निकाले हैं 1BHK के, आप देख सकते हैं। पहला हमारा जो राइट साइड वाला है, हम सीधा एंट्री करेंगे हॉल में और हॉल की हमारी चौड़ाई है नौ फीट छः इंच और उसकी लंबाई है दस फीट सात इंच। और यहीं पर साइड पर हमने एक बालकनी की ओर हमने एक विंडो दिया है हवा आने के लिए। उसके हम आगे बढ़ते दिए हमारा एक तीन फीट तीन इंच का पैसेज छूटता है और उसी के साइड में हमारा किचन है जो कि पाँच फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है, सात फीट आठ इंच लंबाई में है। उसी के आगे हमारा एक बेसन है, उसके साइड में हमारा डक्ट है और डक्ट क्या हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर हमारा अटैच टॉयलेट आ जाता है जो कि पाँच फीट ग्यारह इंच चौड़ाई में है, चार फीट छः इंच लंबाई में है। और उसी की साइड में हमने एक वेंटिलेशन दिया हुआ है डक्ट की ओर।
हवा पास होने के लिए। उसी के हम आगे बढ़ते तो हमारा एक बेडरूम आता है जो कि नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है और लंबाई में ग्यारह फीट चार इंच है। तो ये हमारा एक फ्लैट हो चुका है। अब हम दूसरे फ्लैट की बात करते हैं जो कि लेफ़्ट साइड में है। हमें बालकनी की ओर से ही एक डोर मिलेगा, उस डोर के थ्रू हम इस फ्लैट में हम एंट्री करेंगे। तो सीधा हम हॉल में एंट्री करेंगे। हॉल की डायमेंशन है नौ फीट छः इंच चौड़ाई है, ग्यारह फीट नौ इंच लंबाई है। उसी के बाद हमारा किचन आ जाता है जो कि पाँच फीट नौ इंच चौड़ाई में है, लंबाई में है सात फीट आठ इंच। उसी के बाद हमारा डब्ल्यू सी आता है, डब्ल्यू सी तीन फीट पाँच इंच चौड़ाई में है जबकि तीन फीट लंबाई में है। और उसी के साइड में हमने एक डक्ट दिया है जो कि हमारा ग्राउंड फ्लोर में भी था डक्ट, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वही वाला डक है। और वही वाला जो डक है उसी में हमारा एक वेंटिलेशन लगा है डब्ल्यू सी में और एक वेंटिलेशन लगा है बाथ में, और हमारा एक विंडो लगी है किचन में हवा पास होने के लिए। बाथ की डायमेंशन पाँच फीट नौ इंच चौड़ाई है तो चार फीट उसकी लंबाई है। उसके बाद हम आ जाते हैं बेडरूम में। लास्ट वाला हमारा जो बेडरूम होता है वो नौ फीट छः इंच चौड़ाई में है तो तेरह फीट लंबाई में है। और उसी के बाद हमारा आ जाता है यूटिलिटी एरिया, जहाँ पर हमने एक विंडो दी है हवा आने जाने के लिए। तो दोस्तों आई थिंक आपको ये प्लॉट का जो प्लानिंग है वो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये प्लानिंग पसंद आई होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे और नए नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.